हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने टेट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन को अच्छे से कर रहे होंगे। साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल Crack Competition में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में सीडीपी अर्थात psychology के थर्टी क्वेश्चंस। इस वीडियो से आप खुद भी अपनी इवैल्यूएशन कर सकते हैं कि आपके थर्टी में से कितने क्वेश्चन सही बन रहे हैं। अगर आप जो इन क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड्स है मैं आपको बताना चाहता हूँ, बेहद ही सिंपल है। बेहद ही सिंपल मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं टेट में उन्हीं तरह का स्टैंडर्ड रखा गया है, ठीक है। अगर आप जो है इवेलुएट करते हैं और अगर आपके ट्वेंटी प्लस इसमें बन रहे हैं, ट्वेंटी या ट्वेंटी टू प्लस बन रहे हैं, तो इसका मतलब आपकी जो प्रिपरेशन है वो बेहतर हो रही है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अपना स्कोर जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें कि आपका जो है कितना स्कोर बन रहा है, ठीक है, जिससे कि आप जो है बाकी लोगों का भी कमेंट्स में देख सकते हैं कितना इसमें स्कोर जा रहा है सेम, क्योंकि सभी के लिए सेम ही क्वेश्चन तो रहने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, फर्स्ट क्वेश्चन है, psychology शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? जो psychology है जिसे हम मनोविज्ञान कहते हैं हिंदी में, उस वर्ड की, उस शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से, फ्रेंच भाषा से, यूनानी भाषा से या जर्मनी भाषा से? तो आपको इसका जो बताना है राइट आंसर वो आपने खुद पहले टिक कर लेना है कि कौन सा आपके हिसाब से, और जब हम मैच करेंगे तो उस हिसाब से आपने देख लेना है। psychology का बेसिकली यूनानी भाषा का शब्द है, ठीक है, यूनान या यूनानी भाषा का शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और इसे एडिशनल में एक चीज़ बताता हूँ कि जब psychology है सबसे पहले इसको क्या आत्मा का विज्ञान माना गया, ठीक है, उसके बाद मन का विज्ञान माना गया, ठीक है, और वर्तमान समय में इसको व्यवहार का मान विज्ञान मानते हैं। वर्तमान में कौन सी अवस्था में है psychology? बिहेवियरिज्म, ठीक है, व्यवहारवाद। और व्यवहारवाद के जनक कौन है? जे बी वॉटसन, ठीक है, जे बी वॉटसन जो है व्यवहारवाद के जनक है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर मैं पूछूं कि आधुनिक जो मॉडर्न psychology है, मॉडर्न psychology, मॉडर्न psychology के फादर कौन है, तो वो है William James. William James will is the father of modern psychology, ठीक है। मॉडर्न psychology या जो आधुनिक मनोविज्ञान उसके जो जनक है वो विलियम जेम्स है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन पद का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया? जो गिलफोर्ड है गाइज, इन साइकोलॉजिस्ट ने अभिसारी चिंतन, जो अभिसारी चिंतन है इस टर्म का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया? बुद्धि, सृजनात्मकता, बुद्धि एवं सृजनात्मकता दोनों, या इनमें से कोई भी नहीं? तो इसका जो राइट आंसर है क्या होना चाहिए?
आई होप आपने सोच लिया होगा। और इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, क्रिएटिव, जो क्रिएटिवनेस है यानी कि सृजनात्मकता। सृजनात्मकता को ही गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन के रूप में इसका इक्वल जो मीनिंग बताया था कि अभिसारी चिंतन जो होता है वो क्रिएटिविटी या सृजनात्मकता में इसका उपयोग होता है। किस वाली थिंकिंग का, दो तरह की थिंकिंग होती है गाइस, कन्वर्जेंट इन थिंकिंग और डाइवर्जेंट इन थिंकिंग, ठीक है। तो अभिसारी चिंतन जो होता है उसका इस्तेमाल जो क्रिएटिव थिंकिंग है उसका इस्तेमाल सृजनात्मकता में किया जाता है, ठीक है। समझ गए होंगे आप लोग, इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। और जो हमारी प्लेलिस्ट है उसमें मैंने थिंकिंग वाला चैप्टर करवा रखा है, ठीक है, तीसरा या चौथा वो चैप्टर है जिसमें मैंने दोनों तरह के चिंतन का की जो थिंकिंग है उसके बारे में बताई थी कि क्रिएटिव थिंकिंग थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग जो चीज़ें हैं उसमें किस तरह का उपयोग होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बाल अपराध का कारण क्या है? तो बाल अपराध का कारण क्या है? माता पिता में अनबन, परिवार के सदस्यों तक का सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, परिवार में आपस की सहमति से कार्य होना या समृद्ध परिवार। तो इसमें से आपको क्या लगता है कि इन चार में से ये पेडागोजी का क्वेश्चन है, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, माता पिता में अनबन। अगर माता पिता के बीच में जो है व्यवहार अच्छा नहीं बन पा रहा है, उनका संतुलित नहीं बन पा रहा है और बच्चे के सामने वो इस तरह की कुछ एक्टिविटीज़ करते हैं तो वहाँ से संभावना बनती है जो बच्चा है उसमें हम उसको हम मनोविज्ञान में बाल अपराध की संज्ञा देते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हरमन का स्याही धब्बा परीक्षण इंक ब्लॉक टेस्ट है। तो आपको बताना है ये किस तरह का मेथड है। ये तो आप जानते हैं कि जो स्याही धब्बा परीक्षण है ये किसको मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो पर्सनैलिटी के मापने के लिए, यानी कि व्यक्तित्व को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। किसको मापने के लिए? पर्सनैलिटी को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये दिया किसने था? तो हरमन रोरशाह ने दिया था, हरमन रोरशाह ने दिया था इंक ब्लॉक टेस्ट। और इसमें कितने कार्ड थे टोटल? थर्टी ये कार्ड्स थे। एक बार फिर से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या चीज़ है, कैसे है, तो आपको क्या करना है, हमारी प्लेलिस्ट में जाना है, psychology की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें चौदह से पंद्रह चैप्टर में हमने पूरी psychology को कवर कर लिया है। उससे जो आप बेहतर अपने कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ट्रिक्स के माध्यम से मैंने बताया है वहाँ पर किस तरह से आपको चीज़ें लर्न करनी है, तभी आप जो इन तरह इस तरह के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं इनको अपने टेट एग्जाम में क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो बहरहाल इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि इंक ब्लॉक टेस्ट जो है स्याही धब्बा परीक्षण रोरशाह हरमन के द्वारा दिया गया था, ये किस तरह की विधि है? प्रक्षेपी विधि है, अप्रक्षेपी विधि है, वस्तुनिष्ठ विधि है या मनोविश्लेषणवाद की विधि है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये प्रक्षेपी विधि है, ठीक है। स्याही धब्बा परीक्षण जो है ये प्रक्षेपी विधि है, इसका ये आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सामाजिक अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया। सामाजिक अधिगम सिद्धांत जो है इसका प्रतिपादन किसने किया? बॉटसन, जीन पियाजे, अल्बर्ट बंडूरा या कोहलर? तो इसका जो राइट आंसर है वो option number C, Albert Bandura. Albert Bandura के द्वारा सामाजिक अधिगम यानी कि जो सोशल लर्निंग की थ्योरी है इसका सिद्धांत दिया था। सोशल लर्निंग प्रिंसिपल जो किसके द्वारा दिया गया था? अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा, ठीक है।
तो ये भी आपसे सिंपल पूछा गया है सीधा इसकी ये प्रिंसिपल किसने दिया था, तो अल्बर्ट बंडूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम का प्रयत्न और भूल विधि, गए प्रयत्न यहाँ पे गलत लिखा है, ठीक है, मतलब ट्रायल एंड एरर यानी कि प्रयत्न, इस तरह से। प्रयत्न और भूल विधि के सिद्धांत का प्रयोग निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले किया था? वॉटसन, स्किनर, बर्दिमर और थॉर्नडाइक। गाइस सभी को पता है हिट एंड ट्रायल किसके द्वारा दिया गया है। अगर आप इस क्वेश्चन को भी गलत करते हैं ना तो इसका मतलब आपको psychology को पढ़ने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी थॉर्नडाइक, ठीक है। लर्निंग थ्योरीज का दूसरा ही चैप्टर है, मैंने करवा रखा है, आई थिंक दूसरा ही चैप्टर है, पहला psychology वाला है, क्योंकि वो जो है रिसेंटली 2019 या 2020 की वो प्लेलिस्ट बनाई है उस समय की है। तो टेट में तो लेवल इक्वली रहता है ना, तो अभी भी आपके लिए वो बेनिफिशियल है। तो इस क्वेश्चन के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि जो ये हिट एंड ट्रायल मेथड है, लर्निंग थ्योरीज का पहली थ्योरी है ये, ठीक है। लर्निंग थ्योरी की जो अधिगम के सिद्धांत उसकी पहली थ्योरी है हिट एंड ट्रायल, जो कि थॉर्नडाइक ने दिया था। और इसी थ्योरी की वजह से थॉर्नडाइक को एजुकेशनल psychology का, ध्यान से समझिएगा, एजुकेशनल psychology का फादर कहा जाता है। अगर आपसे पूछे कि शिक्षा मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है तो थॉर्नडाइक को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है उनके? क्योंकि इन्होंने अधिगम की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया था, जिसको हम हिट एंड ट्रायल मेथड या फिर प्रयत्न और भूल विधि का सिद्धांत कहते हैं, ठीक है। और उन्होंने इसके हिसाब से तीन लॉ भी दिए थे, जिसमें लॉ ऑफ इफेक्ट था, ठीक है, लॉ ऑफ एक्सरसाइज था और लॉ ऑफ रेडीनेस था, ठीक है। लॉ ऑफ इफेक्ट मतलब प्रभाव का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज मतलब प्रयास का नियम, और लॉ ऑफ रेडीनेस मतलब जो आपकी तत्परता का सिद्धांत, तत्परता का नियम, ठीक है। ये क्या चीज़ें हैं, क्या इसमें कॉन्सेप्ट है पूरा और किसके ऊपर उन्होंने प्रयोग किया था। अलग अलग जैसे ना पांच थ्योरीज है टोटली है, जैसे थॉर्नडाइक ने दी है ये, क्लार्क हल ने रेनफोर्समेंट की थ्योरी दी है, ऑपरेंट कंडीशनिंग की थ्योरी जो आपके स्किनर ने दी है, क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी पॉवलोव ने दी है, ठीक है। कोहलर ने जो दी, जो कोहलर है, कोहलर के द्वारा इनसाइट थ्योरी दी है, अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। ये क्या चीज़ें हैं और किस साइकोलॉजिस्ट ने अपने अपने सिद्धांत में वो किसके ऊपर किया है, किसी ने बिल्ली पे किया, किसी ने कुत्ते पे किया, किसी ने जो है चिंपैंजी पे किया, ठीक है। तो ये चीज़ें भी पूछी जा सकती है आपसे अलग अलग तरीके से। ये तो बस एक क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, इसीलिए मैं आपसे ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लेलिस्ट में आप जाकर इन सभी चीज़ों को वहाँ से रीड कर सकते हो। बहरहाल बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा जन्मजात जात अभिप्रेरक है? इनमें से आपसे फैक्टर पूछा है कि कौन सा जन्मजात है, मतलब हेरिडिटी। गाइस आपको ना दो चीज़ों का ध्यान रखना है, जब इस तरह के क्वेश्चन होंगे दो चीज़ें होगी, एक हेरिडिटी एक इन्वायरमेंट। इनमें से ही आपको डिवाइड करना है, या तो वो फैक्टर हेरिडिटी मतलब जन्मजात होगा या वो अर्जित किया हुआ होगा इन्वायरमेंटल। यहाँ पे निद्रा है, क्रोध है, खेलना है, प्रशंसा है। यहाँ से और तरीके से भी आप छांट सकते हैं कि इनमें से आपको और का कौन सा दिख रहा है। तो क्लियर है कि ऑप्शन नंबर ए जो निद्रा है ये आपको जन्मजात है, ठीक है, जन्मजात क्यों है? क्योंकि यहाँ पे क्रोध है, खेलना है, प्रशंसा है, इन तीनों चीज़ों का अगर अल्टीमेटली आप मीनिंग देखो तो ये ऐसा लग रहा है कि अर्जित है, ठीक है, ये सीखे गए हैं, मतलब आफ्टर बाई बर्थ नहीं है ये, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि बच्चे बचपन में ही जैसे उसका बर्थ होता है तो क्रोध की जो जैसे गुस्सा है उसको उसी समय आता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जीरो से दो वर्ष जो होती है उसको सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे, यानी कि संवेगात्मक अवस्था है जिसमें वो जितनी भी हरकतें करता है, रोना, मुस्कुराना, हंसना इत्यादि, वे सारी के सारी उनकी सेंस, इनको हम हिंदी में इंद्रियां कहते हैं, उनके द्वारा वो होती है सभी चीज़ें। तो ठीक है, तो जो नींद है, नींद ही एक इनमें से गाइस, मैं ऐसा नहीं करूँ सिर्फ एक नींद ही ऐसा अभी प्रेरक है या कारक है, सिर्फ इन चार ऑप्शंस में से यहाँ पे बाकी as compare to other option जो नींद निद्रा है वो जन्मजात अभिप्रेरक है, जबकि क्रोध खेलना तो यहाँ पर हो ही नहीं गया, क्योंकि खेलना तब होगा जब बच्चा बड़ा हो जाएगा, तो ऑब्वियस है कि अर्जित है ये, प्रशंसा भी उसी मोटिवेशन के रूप में आती है, तो ये भी बाद में लेटर ऑन पीरियड है। क्रोध और निद्रा में से आप कन्फ्यूज हो सकते थे, लेकिन क्रोध का भी ऐसा है कि मतलब जब सेंसरी मोटर स्टेज को क्लियर करता है बच्चा, उसके बाद ये जो चीज़ है क्रोध जो है उसके गुण देखने को मिल जाते हैं बच्चे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी शिक्षण हेतु आवश्यक तत्व है। मतलब अगर अच्छा शिक्षण आपको चाहिए, अच्छा टीचिंग मेथड चाहिए, इफेक्टिव चाहिए, तो उसमें से आपको इन चार ऑप्शंस में से क्या चीज़ देखने को ज़रूरी आपको होनी चाहिए उसके अंदर। शिक्षण सामग्री की विविधता की डाइवर्सिटी ऑफ आपकी टीचिंग जो, जो भी आपके मटेरियल्स है शिक्षण सामग्री में आप जो भी इस्तेमाल की जा रही है उसकी विविधता मतलब डाइवर्सिटी होनी चाहिए, ये भी ठीक ही है वैसे। प्रयुक्त शिक्षण तकनीक, संप्रेषित विषय सामग्री, बालक शिक्षक के मध्य अंतर संबंध मतलब इंटर रिलेशंस। तो इसमें से जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, प्रयुक्त शिक्षक तकनीक। जो ये है एक इफेक्टिव टीचिंग के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट एक एलिमेंट है, इंपॉर्टेंट एक तत्व है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गाइस, विशिष्ट बालक होते हैं, जो स्पेशल चाइल्ड होते हैं वो कौन से होते हैं? मंदबुद्धि, प्रतिभाशाली, पिछड़ा या उपयुक्त सभी। इस क्वेश्चन में ना गाइस आप इसको सोच लीजिए इसका राइट आंसर क्या है, और मैं आपको बताने वाला हूँ सौ में से अट्ठानवे स्टूडेंट्स तो ऐसे होंगे जो psychology को प्रॉपर से समझते कि हो जाएगा, वो इसका गलत आंसर देंगे। मुझे पता है साथियों आप ऑप्शन बी को यहाँ पे देख रहे हैं, लेकिन ऑप्शन बी यहाँ पे गलत आंसर हो जाएगा। अगर आप ए के साथ जा रहे हैं तब भी गलत, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number D, all of the above. ऐसा क्यों है, चौंकिएगा बिल्कुल भी मत, क्योंकि गाइस psychology की एक भाषा है, बहुत सारे साथी यहाँ पे बी के साथ जाना चाहते हैं और लग भी रहा है कि प्रतिभाशाली इसका सही आंसर हो सकता है, मतलब जीनियसनेस, लेकिन ये राइट आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि गाइस psychology कहती है कि हर एक बच्चा अपने आप में स्पेशल है। ध्यान रखना इस चीज़ का, जो भी मैं आपको ये लाइन बता रहा हूँ ना, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि हर एक बच्चा, चाहे वो मंदबुद्धि हो, प्रतिभाशाली हो, पिछड़ा हो, किसी भी कैटेगरी का बच्चा हो, एवरी जो चाइल्ड है वो वेरी इंपॉर्टेंट होता है सभी, मतलब शिक्षण के लिए हर एक बच्चा जो है क्या है, इम्पोर्टेंट है, स्पेशल है, विशिष्ट है, स्पेशल है। तीन तरह के बच्चे है या तीन तरह की बुद्धि के हिसाब से हम बच्चों को डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है जो एवरेज हो, ठीक है, एक होता है जो जीनियस हो, मतलब स्पेशल चाइल्ड टाइप हो, एक होता है जो बैकवर्ड हो, मतलब पिछड़ा हुआ टाइप।
एवरेज का आपको पता है सेवेंटी से नाइन्टी के बीच में आईक्यू होता है, जीनियस का हंड्रेड से प्लस होता है। एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ ना, बाकी आईक्यू के हिसाब से तो आप इनको और भी वैरायटी में डिवाइड कर सकते हैं। मैं मेजरली बता रहा हूँ, जो मेजरली मुख्य रूप से तीन ही कैटेगरी में हम डिवाइड करते हैं आईक्यू के हिसाब से बालकों की बुद्धि को, ठीक है। तो बालकों की बुद्धि के हिसाब से डिवाइड करेंगे तो बालक भी उसी हिसाब से डिवाइड होंगे। बैकवर्ड मतलब जिनका फोर्टी से लेस होगा, ठीक है, फोर्टी से लेस होगा ये जो आपका आईक्यू। तो गाइज इन तीन चीज़ों में कोई भी या किसी भी कैटेगरी में बच्चा फॉल करता है, हम psychology के हिसाब से उसको स्पेशल चाइल्ड ही बोलेंगे, ठीक है। क्या बोलेंगे? स्पेशल चाइल्ड ही, कि वो विशिष्ट बालक है। इसलिए कभी भी आपको ऐसा ऑप्शन दिखे और उपरोक्त सभी आप ऑप्शन में हो तो उसको ही आपको टिक करके आना है, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे लोग इसको गलत करके आते हैं, जैसा कि आपने अभी भी किया। पढ़ने की क्षमता निम्न में से किससे संबंधित है? अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, इसको पहले मैं करेक्ट करता हूँ। पढ़ने की क्षमता नहीं है, अक्षमता मतलब पढ़ना नहीं आ रहा उसको, डिसेबिलिटीज़ है ये, ठीक है। डिसेबिलिटीज़ मतलब विकार है, पढ़ने में उसको दिक्कत है। यहाँ पे क्षमता लिखा है ना, क्षमता तो मतलब उसको पढ़ना आता है, लेकिन जब पढ़ना नहीं आता है उसको हम क्या बोलते हैं, ये इसमें बेसिकली पूछ रहा है। जैसे किसी को पढ़ना नहीं आता है तो वो टर्म आपसे पूछे कि psychology में क्या बोला जाता है, ठीक है। तो ये समझ गया क्वेश्चन, अक्षमता लिखा है। अफेजिया ये नहीं है, पहले आप इसको चेक कर लीजिए इसका राइट आंसर क्या है, मतलब सभी को पता है कि इसका राइट आंसर होगा डिसलेक्सिया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगर आपने ये क्वेश्चन भी गलत किया ना साथियों, तो इसका मतलब आप बिल्कुल ही पानी में है, आपका टेट होने की जो संभावना है मुझे लग रहा है कि जीरो परसेंट ही है, अगर आपने इस क्वेश्चन का भी गलत आंसर दिया, क्योंकि सभी को पता है डिसलेक्सिया जो है वो पढ़, जो रीडिंग डिसऑर्डर जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल बता लीजिए, डिस रीडिंग डिसऑर्डर मतलब पढ़ने में अक्षमता या पठन विकार, हिंदी में विकार बोलेंगे, पढ़ने में विकार। अगर लिखने में दिक्कत है तो उसको बोलेंगे डिसग्राफिया, क्या बोलेंगे? डिसग्राफिया, ठीक है। बोलने में दिक्कत है तब होगा डिसअफेजिया, ठीक है। डिस्प्रेक्सिया मतलब अगर शारीरिक कोई विकार है, कोई विकलांगता है या दिव्यांग कोई बच्चा है, ठीक है। तो ये दस क्वेश्चन हो गए। ये आपका ग्यारहवां क्वेश्चन है, ठीक है, इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन है आज का ये। परसोना शब्द का अर्थ है, अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन, और जो साथी इसको भी गलत कर रहे हैं तो वो उसी बैकवर्ड चाइल्ड वाला इसको मान सकते हैं, ठीक है। मैं मजाक में बोल रहा हूँ, सीरियसली मत लीजिए, वरना आप कमेंट में फिर फालतू की वो करते हैं झंझटबाजी। इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बच्चे वाली टर्म है, जब भी मैंने पर्सनैलिटी का चैप्टर बता रखा है परसोना शब्द पहले ही आता है और इसका मतलब होता है मुखौटा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। मतलब परसोना या जिसको हम मुखौटा कहते हैं कि जो आपकी पहचान को, बाहरी पहचान को बताता है, जो आपकी पर्सनैलिटी को बताएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टर्मन का संबंध है किस देश से है? ये क्वेश्चन हो सकता है कि आपको ना आए, इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस, रूस, और इसका जो राइट आंसर है वो option number B America. America के थे टर्मन, ठीक है। टर्मन ने किया क्या था, अब ये भी आपको पता होना चाहिए। गाइस आईक्यू का आपने टेबल पढ़ा है, बुद्धि के चैप्टर में आपको मिल जाएगा आईक्यू। इनका जो आईक्यू का टेबल था, आईक्यू का टेबल था वो किसने दिया था? टर्मन ने दिया था, ठीक है। बुद्धि के चैप्टर के अंदर आपने पढ़ा होगा कि आईक्यू का जो टेबल है वो टर्मन ने दिया था, जबकि जो आईक्यू का सूत्र है, एक टेबल है, एक आईक्यू का सूत्र है, जैसे जो आईक्यू का सूत्र है क्या ये भी पता होना चाहिए आपको, M A Y C A into hundred, ये सूत्र भी कई बार डायरेक्टली पूछ लेता है। आईक्यू का सूत्र है M A Y C A into hundred, ये किसने दिया था? तो ये बिने ने दिया था, बिने, ठीक है, साइमन बिने ने दिया था। और जो उसके बाद में निष्कर्ष निकला था कि जैसे अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया कि अगर सौ से ज़्यादा किसी का आईक्यू है वो जीनियस होता है, ये सब डिवाइड जो किया था एक टेबल में, ये बताया था टर्मन ने, ठीक है। ये मैं आपको एडिशनल चीज़ें भी बता रहा हूँ। सृजनात्मकता उत्तरों के लिए आवश्यक है, क्या है इनमें से आवश्यक? तो ऑप्शन नंबर बी, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न, मतलब जो ओपन आंसर वाले क्वेश्चंस होते हैं वो जो है क्रिएटिव आंसर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, किस विधि के द्वारा विद्यार्थियों के शिक्षण में अधिक से अधिक भागीदारी संभव है? मतलब इन ऑप्शंस में से इसमें से कौन सा ऐसा मेथड है जिसके द्वारा जो टीचिंग मेथ जो टीचिंग मेथड्स है, शिक्षण विधि है, <clears throat> उसमें जो है स्टूडेंट्स अधिक से अधिक अपना योगदान दे सके, अधिक से अधिक अपना रोल को डिफाइन कर सके, मतलब अधिक से अधिक भागीदारी उसमें पॉसिबल हो। व्याख्यान विधि मतलब लेक्चर देना, वार्तालाप मतलब डिस्कशन, पाठ्य पुस्तक विधि या श्रव्य दृश्य सामग्री मतलब ऑडियो विजुअल जो सामग्री है वो। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वार्तालाप विधि, मतलब बातचीत करने से या डिबेट या डिस्कशन करने से जो है हर बच्चा जो है इनरोल होने की कोशिश करेगा। जैसे भी कोई आप टॉपिक करें, दस बच्चे बैठे हुए तो हर एक बच्चा ये चाहेगा कि मैं भी अपने ओपिनियन उस एक पर्टिकुलर टॉपिक पे दें, तो ठीक है, ज़्यादा इफेक्टिव कौन होगी टीचिंग के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी वार्तालाप विधि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किंडरगार्टन किस भाषा का शब्द है? सबसे पहले किंडरगार्टन का अर्थ होता है फूलों का बगीचा, फूलों का बगीचा, तो ठीक है, ये किस भाषा का शब्द है? तो ये जर्मन भाषा का शब्द है, ठीक है, तो German is the right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी अच्छे प्रश्नों की विशेषता नहीं है? <clears throat> यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन ऐसे मिलेंगे जिनकी विशेषता अच्छे प्रश्नों की विशेषता है। प्रश्नों का स्पष्ट होना ऑब्वियस है, ये जगह गाइस पेडागोजी क्वेश्चन है, मैं आपको हर बार बताता हूँ कि psychology में एक आधा क्वेश्चन जरूर आएगा पेडागोजी का, एक आधा नहीं दो से तीन भी आ सकते हैं, जिसमें आपको अपनी कॉमन सेंस का इस्तेमाल करना है। जैसे इस वाले क्वेश्चन में प्रश्नों का स्पष्ट होना बिल्कुल एक विशेषता है अच्छे क्वेश्चन की। प्रश्नों की निश्चितता नहीं होना ये ही नहीं हो सकता है। प्रश्नों का विशिष्ट होना, प्रश्नों का सुदेश होना, ये राइट आंसर। लेकिन जो गलत ऑप्शन लग रहा है वो ऑप्शन नंबर बी लग रहा है कि प्रश्नों की निश्चितता नहीं होना, मतलब आपकी डिफाइन ही नहीं कर रहे आपको क्वेश्चन को, क्वेश्चन कितने हैं क्या है, ठीक है, उसकी निश्चितता जो अमाउंट है वो आप बता ही नहीं रहे हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे गलत है, मतलब ये इसका करेक्टरिस्टिक्स नहीं है, विशेषता नहीं है ये, ठीक है। बाकी अगर आप देखें ए सी डी ए, ये इसकी विशेषता है, यहाँ पे नहीं पूछा तो यहाँ पे option number B right answer हो जाएगा। बहुत सारे लोग मान लीजिए आपको पता था एक बी होना चाहिए लेकिन टिक गलत कर लेते हैं ऐसे क्वेश्चन में, तो इसलिए जब भी नहीं होता या कुछ क्वेश्चन में अटपटांग पूछा जाए ना, वो क्वेश्चन आपको ढंग से करना है, उसमें आप फ्री मैन आंसर गवा देते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने की गति अत्यंत तीव्र किस अवस्था में होती है? आपको यहाँ पे अलग अलग स्टेजेस दी गई है, जिसमें से चाइल्डहुड दिया है, <clears throat> माफ़ कीजिएगा, इन्फेंसी दी है, इन्फेंसी को शैशवावस्था कहते हैं, फिर चाइल्डहुड दिया है, एडोलसेंस दिया है और एडल्टहुड दिया है। गाइज कभी भी एक चीज़ मैं आपको फ्री का यहाँ पे बता रहा हूँ आज, आंसर देने से पहले ढंग से सुन लीजिएगा। प्रौढ़ावस्था जिसको हम अडल्टहुड बोलते हैं, ये कभी भी आंसर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये चाइल्ड psychology है, सीडीपी, ठीक है, इसमें हम बच्चे के बारे में पढ़ते हैं और बच्चे सिर्फ हम 18 साल तक वो पढ़ते हैं। जब बच्चे की उम्र 18 से प्लस हो जाती है उसको हम अडल्टहुड बोलते हैं, और अडल्टहुड से क्वेश्चन पूछेगा ही क्यों कोई, ठीक है, ये कभी भी नहीं हो सकता, इसको आप ऐसे ही एलिमिनेट कर लीजिएगा। अब है कि सीखने की गति, जो लर्निंग की जो स्पीड है कोई भी बच्चे के अंदर, किस गति से वो सीखता है, अत्यंत तीव्र कब होगी? तीव्र नहीं बोला है, अत्यंत तीव्र, तो आप शब्द से ही समझ ही गए होंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो शैशवावस्था होगा। अब क्यों? उस समय जो बच्चे का दिमाग, जो बच्चे का मन है वो बिल्कुल अत्यंत खाली है, बच्चा जो है फर्स्ट टाइम सिमुलेट कर रहा है इन्वायरमेंट के साथ, ठीक है, तो धीरे धीरे वो चीज़ों को आपने देखा होगा जो शैशवावस्था में होता है फिर बाल्यावस्था में आता है, तो जो उसकी क्यूरियोसिटी है, हालांकि क्यूरियोसिटी का डेवलप होता है, विकास होता है, ठीक है, किशोरावस्था तक वो जो तार्किक रूप से सोचना संभव करता है, लेकिन अगर तीव्र बोला होता तीव्र, तब जो है किशोरावस्था इसका राइट आंसर हो जाना था, लेकिन यहाँ पे अत्यंत शब्द जो जुड़ा है ना, तो राइट आंसर हो जाएगा इन्फेंसी या शैशवावस्था, क्योंकि फर्स्ट टाइम सिमुलेशन हो रहा है इन्वायरमेंट के साथ। यहाँ पे भी मुझे लग रहा है कि बहुत सारे लोगों ने किशोरावस्था या बाल्यावस्था को टिक किया होगा, तो ऐसे ही क्वेश्चन में आपने चकमा नहीं खाना, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला जो क्वेश्चन है, स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? मैंने आपको बताया था कि स्किनर ने ऑपरेंट कंडीशनिंग की थ्योरी दी है, जो इंग्लिश वाले वो भी यहाँ पे ध्यान दीजिए, ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी, तो इसी को हिंदी में क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत बोलते हैं, ठीक है। ये किसने दिया था? स्किनर ने। कई बार यही चीज़ पूछ लेते हैं, इतना ही कर कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था, तो बी एफ स्किनर ने दिया था, इंग्लिश में ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी। अब आपसे पूछा है कि जो स्किनर ने ये ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी दी है ना, ये थॉर्नडाइक के किस नियम के ऊपर आधारित है? आपको पता है, अभी जैसे मैंने पहले जैसे डिस्कस किया था कि थॉर्नडाइक ने तीन चीज़ें, मतलब तीन लॉ दिए थे, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, law of exercise, law of readiness और लॉ ऑफ इफेक्ट। तो इन तीन नियमों में से ऑप्शन नंबर डी नहीं हो सकता, क्योंकि जिसकी जो थॉर्नडाइक के नियम की बात कर रही है तो थॉर्नडाइक ने तो तीन ही दिए, तो ऑप्शन नंबर डी ऐसे ही गलत हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो जैसे मान लीजिए ना कि कोई रट्टा भी इसमें तुक्का भी मारना चाहता है तो ए बी सी में से ही मारेगा, ठीक है, वो मार सकता है जिसको थॉर्नडाइक के तीन नियम पता हो। अब अगर कोई ऐसा बेचारा मेरा भाई हो जिसको थॉर्नडाइक के नियम ही नहीं पता, तो वो तो डी के साथ भी जा सकता है, इतनी बड़ी मूर्खता कर सकता है और एक नंबर उसका गया नाले में। इसलिए मैं कहता हूँ कि आपको थोड़ा बहुत अगर चीज़ों का पता तब भी आप थोड़ा बहुत आइडिया लगा सकते हैं। बहरहाल जो अपरेंट कंडीशनिंग की थ्योरी है स्किनर की, वो जो है प्रभाव के नियम पर जो ये वर्क करती है। किसकी बात कर रही है? स्किनर का जो ऑपरेंट कंडीशनिंग की थ्योरी है जो उन्होंने दी थी, वो थॉर्नडाइक के लॉ ऑफ इफेक्ट, जो इफेक्ट वाला लॉ उन्होंने दिया था कि प्रभाव पड़ता है किस तरह से, उसके ऊपर इसका ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी का जो संबंध है या इसका बेस जो है यही है, ठीक है, लॉ ऑफ इफेक्ट, यानी कि लॉ ऑफ इफेक्ट जो थॉर्नडाइक का सिद्धांत था उसके ऊपर प्रभावित है ये स्किनर का ऑपरेटिंग कंडीशनिंग थ्योरी वाला।
ठीक है, किसके ऊपर दिया था, क्या चीज़ है ये, ठीक है, स्किनर का सिद्धांत, थॉर्नडाइक का सिद्धांत, या जो और भी मैंने साइकोलॉजिस्ट के नाम बताए उनकी थ्योरीज बताई, तो आप जो है प्लेलिस्ट में जाकर उस चैप्टर को बाकायदा देख सकते हैं, ईजिली आपको समझ आ जाएगी हर चीज़ें। गाइस जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो पेडागॉजी से रिलेटेड है, ठीक है। यदि आप अपनी कक्षा में उच्च कोटि का अधिगम करना चाहते हैं तो उसके लिए आवश्यक क्या है, तो इनको आपको ये सारे ऑप्शन को ध्यान ध्यान से रीड करना है और उसके बाद आपको अपना राइट आंसर टिक करना है। बहरहाल मैं बताता हूँ इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर सी, कि बालकों द्वारा शैक्षिक सांस्कृतिक जो पक्षों है उसके व्यवहार प्रशिक्षण को जो है आपको ज़्यादा आवश्यक है आपके लिए, ताकि उसको नोट करके आप अच्छे या उच्च कोटि का अधिगम को सुगम बना सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। जब आप इन सभी ऑप्शन को पढ़ेंगे तो आपको ultimately option number C most appreciate answer दिखेगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में सुधार के लिए एक शिक्षक को सुधार हेतु निम्न में से क्या उपाय करने चाहिए। अगेन पेडागॉजी का क्वेश्चन है जिसमें आपकी कॉमन सेंस चेक होगी। कह रहा है कि जो शिक्षा है, एजुकेशन में सुधार के लिए एक शिक्षक को, बतौर एक शिक्षक को सुधार हेतु निम्न में से क्या उपाय करना चाहिए। इसमें गाइज आपको वही टिक करना है जो इन ऑप्शन में से आपको ज़्यादा मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चन में मुक्त अनुशासन के नियम का पालन करना चाहिए, शैक्षिक उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक लग रहा है ए और बी दोनों भी लग रहा है, लेकिन इसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट जो ज़्यादा ठीक लगे वो उसको टिक करना है। रुचिपूर्ण पाठ्यक्रम होना चाहिए या ये सभी, देखिए बिल्कुल सही हो जाएगा right answer option number D. इन क्वेश्चन में पता है बच्चे क्या करते हैं, जिनको क्वेश्चन आता है जो पहला ही ऑप्शन है उसी को टिक मार के आ जाते हैं। अब लग रहा है ना कि पहला भी लग रहा है कि मुक्त अनुशासन के नियम का पालन करना चाहिए, ठीक है, ओपन डिसिप्लिन का ए भी लग रहा है ठीक है, बी भी लग रहा है ठीक है, सी है, लेकिन इसमें जो डी लग रहा है सही क्योंकि ऑल ऑफ द अबव है, डी तक वो पहुंचते नहीं, टिक मार लेते जल्दी के चक्कर में ए और बी में, वहीं से क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो कभी भी जो ईजी क्वेश्चन है उसके सभी ऑप्शन को पढ़ लेना है, चाहे भले ही ऑप्शन ए ही ठीक का क्यों ना हो, समझ रहे हो मेरी बात को, जल्दी के चक्कर में। अब देखिए गाइस आपको पता है कि जैसे जनरल कैटेगरी वाले नाइन्टी नंबर चाहिए टेट में, अगर आप एक क्वेश्चन से रह गए और आपके एटी नाइन हो गए, आपके टेट जो है क्वालिफाई नहीं माना जाएगा, तो इसलिए एक एक नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, समझ रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग जो हमें कमेंट करते हैं सर एटी सेवन पे रह गए, एटी सिक्स पे रह गए, ऐसे बहुत सारे लोग आते हैं, एटी फाइव से तो नीचे बहुत सारे लोग रहते हैं। तो यही चीज़ें, अरे एक एक नंबर को सीरियसली नहीं लेते हैं, वरना जो है नाइन्टी नंबर डेढ़ सौ डेढ़ सौ में लाना कोई बड़ी बात नहीं है, मैं अगर निजी तौर पे बोलूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें जो आपको ईजी क्वेश्चन होते हैं उनको आपको बिल्कुल भूल के भी कभी भी गलत नहीं करना है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये बीस क्वेश्चन अभी तक हमारे हो चुके हैं, बढ़ते हैं अपना नेक्स्ट दस क्वेश्चन जो बचे। अगला क्वेश्चन है गाइस, इक्कीसवां क्वेश्चन है ये आज का, विकास की दिशा होती है। ये क्वेश्चन ना जाने कितनी बार बता दिया है मैंने, अगर ये क्वेश्चन भी आप गलत करते तो फिर से आप उसी कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं, जीरो परसेंट वाले की टेट आपका क्वालिफाई नहीं होगा। मैं psychology सेक्शन की बात कर रहा हूँ, हो सकता है कि बाकी सेक्शन आपके अच्छे हो, psychology की बात कर रहा हूँ। और वैसे भी अगर आप देखें ना, नॉर्मली देखें, अगर psychology आपकी वीक है ना, तो आप जो है टेट भी ज़्यादा चांसेस बनते हैं कि आपका टेट क्रैक नहीं कर सकते, क्योंकि psychology जो मुझे लगता है निजी तौर पे, psychology एक ऐसा सेक्शन है जिसमें आपका स्कोर जो ईजिली मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी तो आपका सब्जेक्ट्स का ही पूछेगा। बहरहाल क्वेश्चन है, विकास की दिशा कैसी होती है, सर से पैर की ओर, पैर से सर की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर।
बिल्कुल सही है अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया है, क्योंकि इसका राइट आंसर होगा। अगर आपको इस क्वेश्चन का थोड़ा बहुत भी आइडिया था, आपको पता है कि सी और डी इसका कभी नहीं हो सकता, क्योंकि पूर्व पश्चिम इस चीज़ों को तो कभी आपने विकास में पढ़ा ही नहीं है, तो अरे ए और बी में ही आप कंफ्यूज हो सकते थे, और उसमें भी राइट आंसर है क्योंकि सर से पैर की तरफ होता है विकास, ठीक है, एक सर से पैर की तरफ, एक होता है अंदर से बाहर की तरफ। बहुत सारे होते हैं, सात से आठ जो है आपको सिद्धांत दिखेंगे विकास के, विकास वाले चैप्टर में आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिसमें से दो प्रमुख है, एक ऊपर से नीचे की ओर, एक अंदर से बाहर की तरफ। जो अंदर से बाहर है इसको बोलते हैं प्रॉक्सिमोडिस्टल, ऊपर से नीचे को बोलते हैं सेफेलोकॉडल। ये क्या चीज़ें हैं जानने के लिए विस्तार से आपको कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देख सकते हैं। बाईसवां क्वेश्चन है, किंडरगार्टन किस भाषा का शब्द है? इसके लिए माफी चाहूँगा, क्वेश्चन रिपीट हुआ, इसका जो राइट आंसर है वो होगा जर्मन, ऑप्शन नंबर बी। प्राथमिक विद्यालयों के <clears throat> बालकों के लिए बेहतर है, इनमें से क्या भी इम्पोर्टेंट या बेटर है जो प्राइमरी के बच्चे होते हैं? तो इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट है स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव, जो सेल्फ एक्सपीरियंस है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है as compare to other options which are given here, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सही का चयन कीजिए। तो आपको सही का चयन करना है इसमें से। तो जो भी ये चारों चीज़ें दी है, ये जीन पियाजे का, जीन पियाजे, मैं आपको बार बार बता दूँ, जो जीन पियाजे ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट का सिद्धांत दिया था, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, उसमें उन्होंने चार चीज़ें बताई थी, चार अवस्थाएं बताई थी, ठीक है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी जो प्रे, प्रे, प्रेरक अवस्था है, और चौथी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। उनके आपको एजेस का भी नाम पता होना चाहिए कि जैसे सेंसरी मोटर स्टेज है, इंग्लिश में इसको सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं, संवेगी प्रेरक अवस्था को, ठीक है। इसको कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें क्या है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले इसका टिक कर लीजिए आंसर। अगर आपको ये वाला क्वेश्चन भी नहीं आता तो अगेन आप जीरो कैटेगरी वाले हैं, ठीक है, क्योंकि ये बिल्कुल फंडामेंटल है यार। अगर आप psychology पढ़ रहे हो और आपको जीन पियाजे का कोई आइडिया नहीं है तो इसका मतलब आपने क्या खाक तैयारी की है। जैसे जीन पियाजे इंपॉर्टेंट है, सिगमंड फ्रायड इंपॉर्टेंट है, आपके थॉर्नडाइक इंपॉर्टेंट है, इनके द्वारा जो कुछ एक काम किए गए, कोलर के इनसाइट थ्योरी इंपॉर्टेंट है, कुछ एक चीज़ें तो आपको पता ही होनी चाहिए ना। अगर आप इसको भी गलत कर रहे हो तो इसका मतलब क्या है? तो जैसे इसमें दिख ही रहा है, क्लियर दिख रहा है कि सही का चयन इसमें क्या हो सकता है। जैसे सेंसोरी मोटर स्टेज ये गलत है, क्योंकि सेंसोरी मोटर स्टेज का क्या होता है, जीरो से दो वर्ष होता है, ठीक है। ये प्री ऑपरेशनल स्टेज जो है इसका क्या होता है, दो से सात होता है, ये भी गलत होगा। मूर्त ऑपरेशनल मतलब सात से ग्यारह, ये भी गलत है। और जो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है ये ठीक है, क्योंकि बारह से अठारह साल तक किया, ग्यारह से पंद्रह जो ऑप्शन है ये ठीक लग रहा है, ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जो है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जो कि जीन पियाजे की चौथी अवस्था थी, उसकी जो आयु है वो ग्यारह से अठारह कुछ बुक में दी होती, कई जगह बारह से अठारह दी होती है, ठीक है, कहीं पे ग्यारह से सोलह भी दी सकते, पंद्रह भी, मतलब ग्यारह से शुरू अडोलसेंस वाला पीरियड समझ गए ना, किशोरावस्था, किशोरावस्था कहाँ से थी शुरू, ग्यारह से लेकर अठारह तक, तो उसी अवस्था को औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बताया था जीन पियाजे ने, तो ये इसमें राइट हो रहा है। बाकी जो मैंने आपको बताया जैसे सेंसरी मोटर जीरो से दो है, प्री ऑपरेशनल दो से सात है, सात से ग्यारह कौन सी हो जाएगी? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, ये तीनों गलत दिया है, मतलब इनका पेयर जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने डी ऑप्शन किया तो बधाई हो, आपकी तैयारी अच्छी जा रही है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन को, और पच्चीसवां क्वेश्चन है, मनोविज्ञान अनुभव और विज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, ये कथन किसने कहा था? तो ये कहा था स्किनर ने। बी एफ स्किनर के द्वारा ये स्टेटमेंट दी है और ये स्टेटमेंट मैंने जानबूझ के डाली आज वाली वीडियो में, क्योंकि आपको पता है कि एक स्टेटमेंट तो आनी ही आनी है रैंडमली, जो आपकी किस्मत है उसी हिसाब से, ठीक है। स्टेटमेंट्स को आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। अंतर्दृष्टि के सिद्धांत के अनुसार बालकों में अंतर्दृष्टि कैसी होती है? सबसे पहली चीज़ अभी तक मैं चीख चीख के आपको बार बार बोल रहा था, बहुत सारे लोग हैं जो मुझे ये बोल रहे थे सर कि आप जो क्वेश्चन में ज़्यादा ही चीखते हो, कुछ ज़्यादा ही एक्सप्लेनेशन करते हो। तो साथियों ना, एक होता है आपके साथ लगाव। अब जो अंतर्दृष्टि का सिद्धांत है, ये मैंने ना जाने आपको कितनी बार जब भी लर्निंग थ्योरी की बात करता हूँ तो हर बार इसका जिक्र होता है कि इनसाइट थ्योरी जो दी है, जिसको हिंदी में अंतर्दृष्टि का सिद्धांत बोलते हैं, ये कोहलर ने दिया है। फिर भी अगर आप ये आप लोग बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो इनको गलत करके आते हैं तो फिर तो गुस्सा आएगा ही ना, जायज़ होता है ना गुस्सा, क्योंकि हम लोग आपके लिए मेहनत कर रहे हैं यार। बार बार मैं हर बार इस चीज़ को बताता भी हूँ कि अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किसने दिया है, तो कोहलर ने दिया है। फिर भी कुछ महानुभाव ऐसे होते हैं जो कोहलर की जगह स्किनर के साथ टिक करके आते हैं, फिर गुस्सा नहीं आएगा तो क्या होगा, और फिर आप बोलते हैं कि सर आप चीखा मत कीजिए, ठीक है। वैसे मजाक कर रहा हूँ, सीरियसली ना लेने इस चीज़ को। बहरहाल यहाँ पे सिद्धांत नहीं पूछा है कि किसने दिया है, यहाँ पे आपसे पूछा है कि अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में बालकों में अंतर्दृष्टि दरअसल होती कैसी है, सडनली होती है, आकस्मिक होती है, धीरे धीरे होती है, अनिश्चित होती है, इनमें से कोई नहीं। सभी को पता है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सडनली, यानी कि आकस्मिक। जो अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कहता है, जो कि चिंपैंजी पर दिया था कोहलर ने, क्या चीज़ है, कॉन्सेप्ट वाली वीडियो देख लो यार, अभी भी, अभी भी आपने ये क्वेश्चन गलत किया है तो तब बिल्कुल ज़रूरी है आपको देखना, ठीक है। तो आकस्मिक हो, आकस्मिक होगा मतलब सडनली होगा, एकदम से होगा, ये अंतर्दृष्टि सिद्धांत का निष्कर्ष है आकस्मिक, ठीक है। वहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया। अगला जो क्वेश्चन है गाइज, क्वेश्चन नंबर 27, और इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले, आप लोग करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस क्वेश्चन को भी 98% लोग जो है इसको गलत करने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें पूछा है कि अधिगम क्या नहीं है, ठीक है, अधिगम क्या नहीं है, तो इसका मतलब जो बाकी तीन ऑप्शन होंगे उस एक को छोड़कर वो अधिगम है। तो अधिगम होता क्या है वैसे? विकास हो सकता है या नहीं, सोचिए। अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ये हो सकता है, सहज व्यवहार ये भी हो सकता है, अनुभवों का संगठन ये भी हो सकता है। तो क्लियरली लग रहा है ऑप्शन नंबर ए। फिर भी मुझे लग रहा था कि आप लोगों में से बी सी डी के साथ भी कोई जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे ठीक हो जाएगा, विकास, मतलब विकास जो है अधिगम नहीं है, ठीक है। जबकि बाकी तीन जो है अधिगम ही है, लर्निंग की ही चीज़ें हैं ये, जैसे अनुभवों का संगठन, ठीक है, मतलब जो उसको एक्सपीरियंस हुए उसको वो इस, इसमें एसिमिलेट कर रहा है। सहज व्यवहार या अनुभव द्वारा अपने व्यवहार में परिवर्तन करना है, जैसे जीन पियाजे ने दी थी दो टर्म में, ठीक है, एसिमिलेशन और एकोमोडेशन। जो ऑप्शन नंबर बी है ये जो अकोमोडेशन उसको बता रहा है कि अपने व्यवहार में जब कोई बच्चा परिवर्तन करता है अपने एक्सपीरियंस से, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे गलत हो जाएगा। मोटिवेशन एंड पर्सनैलिटी जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? पावलोव, थॉर्नडाइक, ब्रूनर, मैस्लो। मैंने पहले भी ये क्वेश्चन एक बार डिस्कस किया था आपके साथ, मैस्लो इसका राइट आंसर है, जिन्होंने मोटिवेशन और पर्सनैलिटी की जो है पुस्तक लिखी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम सोपानकी का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो ये जो है गहने के द्वारा किया गया है। सोपान की मतलब स्टेप्स दिए थे अधिगम के स्टेप्स, ठीक है। अधिगम लर्निंग के स्टेप्स किसके द्वारा दिए गए थे? तो गहने के द्वारा दिए गए थे। आज का अंतिम क्वेश्चन है, तीसवां क्वेश्चन है, इसको ढंग से समझिएगा और मुझे फिर कमेंट जल्दी से कर लीजिएगा कि आपकी इसमें से कितने क्वेश्चन ठीक हुए। अगर आपने इसमें गिनती नहीं किया तो आप फिर से जाकर वीडियो को पहले से देख लीजिए और कमेंट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। आपको कमेंट हंड्रेड परसेंट करना है ताकि बाकी लोगों को पता लगे कि इन क्वेश्चन का स्टैंडर्ड कैसा है और कितने इसमें से ठीक हो रहे हैं और किसके कितने बन रहे हैं। इसमें शर्माने की बात बिल्कुल नहीं, अगर आपके कम बन रहे हैं उससे ये होगा कि आपको एटलीस्ट पता तो लगे, आइडिया तो लगे कि आपकी तैयारी कैसी है। बहरहाल क्वेश्चन है, निम्न में से एक प्रतिभाशाली बालक की विशेषता क्या है? मूर्त विषयों में रुचि, मंद बुद्धि बालकों में रुचि, दैनिक कार्य में समरूपता, सामान्य अध्ययन में रुचि। यहाँ पे प्रतिभाशाली की बात की गई है तो प्रतिभाशाली का होगा ऑप्शन नंबर डी, सामान्य अध्ययन में रुचि। सामान्य अध्ययन में रुचि है तो उसको हम एक प्रतिभाशाली बालक की विशेषता कह सकते हैं। तो ठीक है, ये थे गाइज आज के टॉप थर्टी एम सी क्यू, जिनको इस वाले पेपर में इनमें से तीस में से मैं कह रहा हूँ पच्चीस तो छपेंगे ही छपेंगे पेपर में अलग। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि सारे के सारे पच्चीस जैसे आर्ट्स में छपेंगे, जेबीटी में छपेंगे, नॉन मेडिकल, मतलब अलग अलग में आ सकते हैं, जैसे चार छः क्वेश्चन मेडिकल में आ गए, किसी में आ गया, ठीक है। तो ये है। बाकी अगर आपको ये चीज़ें वीडियो बिल्कुल भी पसंद नहीं, कुछ भी नहीं सीखा, तो उसके लिए जाकर आप कॉन्सेप्ट अपना स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा। कैसे करिए, बस चौदह से पंद्रह वीडियो ही देखनी है आपको, प्लेलिस्ट में जाना है, psychology करके एक प्लेलिस्ट मिलेगी। बहुत सारे लोग मुझे कर रहे ये फ़ोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं कि सर प्लेलिस्ट नहीं मिल रही, बहुत सारी प्लेलिस्ट है। अरे भाइयों, प्लेलिस्ट में आपको psychology की सिर्फ एक, बहुत सारी प्लेलिस्ट मैं मानता हूँ, लेकिन psychology की सिर्फ एक ही प्लेलिस्ट है, उसी को क्लिक करना तो उसमें सीरियल नंबर वाइज है, जब पहला चैप्टर है दूसरा चैप्टर है वो तो हमने एडजस्ट कर ही ली है, तो वहाँ तक तो जा ही सकते हैं ना। तो ये है। बाकी कैसी लगी आपकी वीडियो, नंबर के साथ साथ कितने बने उसके साथ साथ अपनी राय ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। और नेक्स्ट वीडियो ही ऐसी बनाएंगे किसी और सेक्शन के ऊपर, जैसे सोशल स्टडी के ऊपर या इंग्लिश हिंदी किसी के ऊपर भी, तो कमेंट जरूर करें कि नेक्स्ट वीडियो किसके ऊपर चाहते हैं। तो ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, जय हिंद।